बीते 9 जनवरी को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कैबिनेट की बैठक के बाद एक बात कही, खास करके मीडिया से बातचीत करते हुए। हेमंत सोरेन ने कहा कि आपको खबरें मिलते रहेंगी 2024 में, चिंता मत कीजिए। तो एक खबर मिल गई है। खबर क्या है? खबर ये है कि कैबिनेट सेक्रेटरी ने ईडी को एक पत्र लिखा है और पूछा है कि ये जो आप अधिकारियों को बुला रहे हैं, जिन जिन को आप समन कर रहे हैं, उसके पीछे का आधार क्या है, केस क्या है। तो दरअसल ये जो लड़ाई अब दिख रही है ईडी और स्टेट की, वो सतह पे आ गई है। आज के चर्चा में हम लोग बातचीत भी करेंगे कि क्या कुछ हो रहा है और ये जो भीतर ही भीतर जो एक तरीके से जो आप शांति देख रहे हैं पिछले कुछ दिनों से, उसके पीछे की क्या कहानी है और कैबिनेट के एक फैसले ने कैसे रामनिवास यादव सहित उन तमाम लोगों को जिनको ईडी ने समन कर रखा था और बुलाया था, उनको कैसे राहत मिल गई है। आज रामनिवास यादव जो कि डीसी हैं साहेबगंज के, उनको ईडी दफ्तर आज आना था लेकिन वो नहीं आ पाए, नहीं आए। मुख्यमंत्री भी नहीं जाते हैं, साथ साथ समन हुआ है, लेकिन मुख्यमंत्री जरूर किसी न किसी के जरिए अपनी बात रख देते हैं पत्र के माध्यम से। लेकिन जो खबरें हैं, डीसी ने कुछ भी ईडी को नहीं बताया है कि वो क्यों नहीं आए, बीमार थे कि कुछ वक्त चाहिए, कोई भी वजह जो है नहीं बताया गया है। इस वक्त जब हम लोग LIVE शुरू कर दिए हैं, अब तक की जो जानकारी है वो यही है कि ईडी ने किसी तरीके की जानकारी, ईडी को किसी तरीके की जानकारी डीसी साहेबगंज ने नहीं दिया है। नमस्कार, मेरे साथ इस LIVE में सनी सरद हैं, मनोज पांडे हैं। हम लोग चर्चा करेंगे और आपको समझाएंगे कि ईडी और स्टेट किस तरीके से जो है अब आमने सामने है। सबसे पहला सवाल पांडे जी से है। पांडे जी, मुख्यमंत्री ने कहा था कि खबरें मिलती रहेंगी और आज जो खबरें आई सामने की कैबिनेट सेक्रेटरी ही अब पत्र लिख दी हैं ईडी को कि भाई आप क्यों आप समन कर रहे हैं और आधार क्या है। तो ईडी समन कर रही थी, ईडी पत्र भेज रही थी अब तक, अब जो है कैबिनेट सेक्रेटरी ने पत्र भेज दिया है, मतलब कि सरकार ने पत्र भेज दिया है। तो ये सामने क्या दिखाई दे रहा है कि ईडी और स्टेट जो है अब आपस में एकदम सामने से लड़ता हुआ दिखाई दे रहे हैं?
हाँ बिल्कुल, अगर आज़ादी के बाद के शब्दों में कहें तो नो कोऑपरेशन मूवमेंट चल रहा है दोनों की तरफ से, कोई किसी को कोऑपरेट नहीं करना चाहते। अगर कहेंगे कि आज के आधुनिक युग में तो लेटर बम चल रहा है, बाकी सब कि भैया तुम अपना काम करो, हम अपना काम कर रहे हैं, टोका टोकी मत करो।
हम्म।
और दूसरी बात ये माना जाए कि अब एक नतीजे पे पहुंचना चाहती है सरकार और ईडी दोनों, लिहाजा दोनों अपने आखिरी दांव खेल रहे हैं कि तुम बुलाते रहो, हम इग्नोर करते रहेंगे, और हर बार वो चिट्ठी के बदले चिट्ठी, चिट्ठी के बदले चिट्ठी जाएगा।
हम्म।
आज डीसी नहीं पहुंचे, अगर उन्होंने नहीं बताया है कारण ईडी के पास, तो उनसे बड़ा कारण पहुंच गया, कैबिनेट सचिव का पत्र ही पहुंच गया जो सारे सवालों का उनका जवाब होगा।
मतलब आप ये बोल रहे हैं कि डीसी नहीं गए और उनका पत्र भी नहीं गया, उसके पीछे की वजह आप मान रहे हैं कैबिनेट सेक्रेटरी का वो पत्र जिसमें पूछा गया है कि भाई आप क्यों बुला रहे हैं,
हाँ। हाँ, नहीं, उसमें सिर्फ ये नहीं पूछा गया क्यों बुला रहे हैं, उसमें है कि भाई आप अधिकारियों को बुला रहे हैं तो वही मुख्यमंत्री का सवाल, आरोपी के तौर पे बुला रहे हैं, जांच में सहयोगकर्ता के तौर पे बुला रहे हैं, आधार क्या है। दूसरी बात कि पूरी आप सम क्या उसकी जानकारी देकर बुलाइए और मतलब ऐसे ही नहीं बुलाइए।
मामला क्या है?
तो अब इस पत्र का अब ईडी को तो जवाब देना पड़ेगा। अब ईडी कैबिनेट सचिव को क्या जवाब देगी, चीफ सेक्रेटरी को क्या जवाब देगी, उसके बाद आगे का प्रोसीडिंग है। लेकिन पब्लिक के लिए, व्यूअर के लिए हमारे समझने की यही बात है कि अब झारखंड एक ऐसा स्टेट के रूप में खुद को डेवलप कर लिया है जो आगे आने वाले सालों में उदाहरण के तौर पर रखा जाएगा कि केंद्रीय एजेंसी को किस तरीके से जवाब दिया जाता है, कैसे उनसे टैकल किया जाता है। हालांकि कई अभी भी ऐसे जगह थे जहां ED, सीबीआई, इनकम टैक्स, ये सब जैसे केंद्रीय एजेंसी का नाम सुन के लोग थोड़ा सिहर उठते थे। अब है कि सीधा सीधी फाइट वाली बात है कि तुम सम्मन दे रहे हो, क्यों दे रहे हो भाई, हम नहीं जाएंगे, इग्नोर कर दे रहे हैं, या उसका कोई कारण बता रहे हैं। तो अब एक के बाद एक के बाद एक, जब कोई भी चीज़ ऐसे बहुत ज़्यादा मंथन हो जाता है तो वो निष्कर्ष पे पहुंच जाता है, फाइनल स्टेज पे।
नहीं, आपने एक बात कही पांडे जी कि ईडी को अब जवाब देना होगा कैबिनेट सेक्रेटरी के पत्र का।
हाँ बिल्कुल। हम्म।
क्या ईडी के लिए यह जरूरी है कि वो जवाब दे?
नहीं, अगर उनको आगे प्रोसेस करना है तो देना होगा ना। अब तो कोई अगर राज्य सरकार का कैबिनेट सचिव ये पूछ रहा है कि भैया क्या है, किस लिए अधिकारी को बुला रहे हो, उनको सहयोगी के तौर पे बुला रहे हो, आरोपी के तौर पे बुला रहे हो, तो ये बताना होगा। नहीं बताएंगे तो फिर वो भेजेगा। मान लीजिए ईडी इसका जवाब नहीं दे, बाध्य नहीं है अगर उस शब्दों में कहें, तो वो फिर समन देंगे, फिर अधिकारी उसको समन को वैसे ही रखे रहेंगे अपने टेबल पे, क्योंकि वो बोलेंगे हम तो राज्य सरकार से डिसीजन मांगे थे, अभी तक वहाँ से कुछ हमको मिला नहीं है, तब ना हम आपके पास जाते हैं, हम तो सरकार की नौकरी कर रहे हैं, ईडी की नौकरी तो कर नहीं रहे।
मतलब मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने एक तरीके से रास्ता दिखा दिया है कि ईडी से जो है कैसे लड़ना है। सनी, इसको आप कैसे देख रहे हैं? ये जो सारी चीज़ें चल रही है, हालांकि ईडी के पास इतना अधिकार है, उसके बावजूद चूंकि राज्य का सबसे बड़ा पॉलिटिकल चेहरा है मुख्यमंत्री, उनको साथ साथ समन भेजा गया। बाकी के अगर लोग देखेंगे, आप देखिए कि अभी केजरीवाल को भी उसी तरीके से जो है दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल, उनको समन भेजा जा रहा है, तेजस्वी यादव को समन भेजा जा रहा है जो बिहार के डिप्टी सीएम हैं। लेकिन संजय सिंह जो राज्यसभा सांसद थे उनको उस तरीके का समन नहीं गया, बाकायदा ईडी गई उनके यहाँ और ईडी को जब लगा कि अरेस्ट कर लेना है तो अरेस्ट करके ले आए। तो ये बड़े चेहरों को क्या छूट दे रही है ईडी? और जिस तरीके से हेमंत सोरेन ने कैबिनेट के जरिए जो डिसीजन ले लिया है, तो अब ये आपको नहीं दिख रहा है कि ये पावर गेम का एक तरीके का लड़ाई है कि स्टेट के पास कितना पावर है और ईडी के पास कितना पावर है और उन दोनों के बीच की लड़ाई चल रही है?
हाँ बिल्कुल, देखिए आपने शुरू में ही कहा जो अधिकार और पावर का जिक्र, मुझे लगता है कि वही एक दूसरे दोनों तरफ से दिखाने की कोशिश की जा रही है। आज जो कैबिनेट सचिव, हालांकि यहाँ कोई पद नहीं है, लेकिन कैबिनेट सचिव वंदना डाडेल ही हैं और कार्मिक सचिव हैं, तो उन्होंने पत्र लिखा है ईडी को और उन्होंने कहा है कि आप जो अवैध खनन मामले में साहेबगंज के डीसी और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के प्रेस सलाहकार को जो समन किए हैं, वो जो एफआईआर दर्ज है उसमें बहुत कुछ स्पष्ट नहीं है, इसलिए आप बताइए कि क्यों, किस संबंध में आप पूछताछ करना चाहते हैं। तो ये तो अधिकार की बात है और यहाँ जो है लोकतंत्र में या फिर कानून के हिसाब से हर किसी को अधिकार है उस हिसाब से पूछने का। अब रही बात कि जिस तरह से संजय सिंह की गिरफ्तारी हो गई, दूसरे जगह क्या वैसी हो सकती है या नहीं हो सकती है, तो अब जिस तरह से स्टेप झारखंड गवर्नमेंट ने लिया है कैबिनेट के जरिए, अब ईडी का कितना पावर है, उसका लिमिटेशन क्या है, वो अब देखना बड़ा दिलचस्प होगा। और यही वजह है कि ये चर्चा जिस दिन से कैबिनेट से ये निर्णय लिया गया था कि राज्य के कोई भी कर्मी हो उनको सम्मन करने के बाद कर्मियों को अपने विभाग से, वो फिर कैबिनेट मंत्रिमंडल से, विधि विभाग से ये अप्रूवल के बाद ही वो सब कुछ जा सकते हैं। अब और उसी दिन से चर्चा ये था कि भाई साहेबगंज के डीसी नहीं जा सकते हैं और साहेबगंज के डीसी नहीं गए। जो जानकारी है उसके अनुसार साहेबगंज के डीसी मतलब दो तीन दिन पहले भी रांची में थे, वो सलाह मशवरा वगैरह किए, आज वो आए कि नहीं आए, लेकिन जानकारी ये भी निकल के सामने आई ईडी दफ्तर नहीं गए, रांची में है या साहेबगंज में है, साहेब रांची में है तो वो किससे मिले, क्या सलाह लिए, इस पर तरह तरह की चर्चाएं होती रही।
हम्म। नहीं, ईडी दफ्तर तो वो नहीं गए।
लेकिन अब आज के बाद अब सवाल है कि आगे पंद्रह तारीख को विनोद कुमार जो आर्किटेक्ट हैं उनको समन किया गया है, सोलह तारीख को अभिषेक प्रसाद पिंटू को समन किया गया है, तो वो ये दोनों जाएंगे कि नहीं। तो रही बात विनोद कुमार, तो वो आर्किटेक्ट हैं, वो कर्मचारी तो हैं नहीं। पिंटू जी जो नियम बनाया गया है उसके तहत आते हैं या नहीं आते हैं, क्योंकि जो खबर निकल कर सामने आई, जो पत्र सचिव ने लिखा वो क्या शब्दतः लिखे लिखी हैं कैबिनेट सचिव वो तो नहीं पता, लेकिन ये बात निकल के सामने आई कि उस पत्र में जिक्र है कि साहेबगंज के डीसी और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के प्रेस सलाहकार।
हम्म।
तो इसका मतलब साफ है कि अभिषेक प्रसाद पिंटू भी हो सकता है कि 16 को नहीं जाएं।
नहीं।
ये चर्चा आज दिन भर रांची के मीडिया में जो है ये रही। तो अब सबको इंतज़ार है कि आज का दिन तो बीत गया, अब 16 को क्या कुछ होगा। लेकिन इतना साफ है कि जो लड़ाई किसी एजेंसी के जरिए लड़ी जा रही थी, वही लड़ाई अब सरकारी व्यवस्था के तहत ही किस तरह से जवाब दिया जा सकता है, वो झारखंड में मुझे लगता है कि ये दिखाने और बताने का काम सरकार ने किया है। और यही वजह है कि जो आप शुरुआत में बोले कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पिछले दिनों जब मीडिया से मुखातिब हो रहे थे, तब वो बोले कि आप लोग नज़र बनाए रखिए, खबर मिलते रहेगी। तो अब ये खबर कब तक मिलते रहेगी और क्या-क्या मिलते रहेगी, इस पर तो हम लोग को नज़र बना के ही रखना है।
तो बिल्कुल नज़र तो बनाए रखना होगा, लेकिन एक सवाल जो ये है पांडे जी, और वो इसलिए भी है क्योंकि आपको याद होगा कि जिस तरीके से ईडी एक्टिव रही और काफ़ी अग्रेसिवली झारखंड में काम की, चाहे वो पूजा सिंघल मामले में हो, छवि रंजन मामले में हो, दो दो जो है डीसी रैंक के जो है अधिकारी जो है जेल में अब भी हैं। लेकिन अभी ऐसा क्या हो गया है कि ईडी जो है झारखंड में बैकफुट पे दिखाई दे रहा है? क्या ईडी एक्सरसाइज कर रही है अपने ताकत का कि ये जो सात समन भेजा गया है उसके बावजूद मुख्यमंत्री नहीं आए, समन जो दूसरे अधिकारियों को भेजा जा रहा है वो अधिकारी नहीं पहुंच पा रहे हैं, जो दूसरे लोगों को भेजा जा रहा है, तो क्या एक जो रास्ता मुख्यमंत्री ने दिखा दिया है उसके वजह से भी दूसरे लोगों को ताकत मिली? कैबिनेट का तो एक निर्णय, ये हालिया निर्णय है, आखिरी जो कैबिनेट हुई नौ तारीख को, उसमें।
देखिए, ये जो मुख्यमंत्री ने कैबिनेट में एसओपी लगाया है कि भाई ये प्रोसेस होगा, अब ऐसे जाएंगे, लेकिन दोनों ही पक्ष मेरे अनुसार से अपना अपना दस्तावेज फाइल मोटा कर रहे हैं।
हम्म।
ईडी के पास भी आगे की कार्रवाई करने के पीछे कारण होगा, वो कहेंगे कि हमने फलाना अधिकारी को बुलाया वो नहीं आए, मुख्यमंत्री को बुलाया इतनी बार नहीं आए, उनको बुलाया नहीं आए। और सरकार भी अपनी तरफ से पक्ष को फाइल मजबूत कर रही है कि हमने ईडी से पूछा ये क्यों बुलाएं, ये अभी तक जवाब नहीं दिए, आरोपी के तौर पे बुलाए जवाब नहीं दिए, सहायता के तौर पे बुलाया जांच में उसका जवाब नहीं दिए। तो दोनों फाइल मजबूत हो रहा है। लेकिन कहते हैं ना कि पत्रकारों का एक अपना सिक्स सेंस भी होता है, तो मेरा सिक्स सेंस ये कहता है कि लोकतंत्र जब इस तरीके से बिखर जाए ना, तो यकीन मानिए दिखाया जाता है कुछ और और होता है कुछ और।
हम्म।
खेल में उलझाया रहता है, दरअसल खेल होता है मैदान के बाहर और दर्शकों को मैदान में रखने का ये तरीका होता है।
मतलब आप क्या दर्शकों को आप किस तरीके का ये दे रहे हैं, किस डायरेक्शन में भेजना चाह रहे हैं? मतलब आप क्या ये बोल रहे हैं कि ED वर्सेस स्टेट की जो लड़ाई है वो सिर्फ दिखावे की लड़ाई चल रही है और पीठ पीछे कुछ और बातचीत चल रही है, दिल्ली में कुछ हो रहा है?
हो सकता है, इसमें कहीं दो राय नहीं है। आप देखिए मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कार्यकाल देखिए, कितना कानून पास हुआ। जब राज्यसभा में उनके पास बहुमत भी नहीं थे तो भी पास हो गया। कैसे पास हुआ? किसी ने एब्सेंट किया ना, किसी ने एब्सेंट करके मदद पहुंचाया, भले वो कहे कि हम इनका बहिष्कार करते हैं, तो वैसे भी मदद हुआ। तो हो सकता है कि पॉलिटिक्स में कुछ भी संभव नहीं।
राष्ट्रपति चुनाव में भी मदद हुआ।
हाँ, तो पॉलिटिक्स में कुछ भी असंभव नहीं है। दोस्ती और दुश्मनी अपने हिसाब से फायदे और नफा नुकसान को देखकर जगह पर तोला जाता है और किया जाता है। तो हो सकता है कि हम लोग ईडी और इसमें पड़े रहें, इसके पीछे भी कुछ और खेल हो, लेकिन ये दिन जितने नज़दीक आएगी चुनाव उतना और करीब हो, मतलब दिखता जाएगा। अभी मानना चाहिए यही कि फाइल दोनों तरफ मजबूत किया जा रहा है ताकि आगे की कार्रवाई जो भी करे तो उनके पास एक पुख्ता बातचीत हो कहने के लिए कि हमने ये ये करके थक गए, इस वजह से हमको ये कदम उठाना पड़ा।
आपसे भी मेरा यही सवाल है सनी कि क्या ईडी के पीछे भी कोई और ईडी है? क्योंकि आप छवि रंजन मामले में या फिर और जो दूसरे मामले झारखंड में जो पिछले डेढ़ दो सालों से चल रहा है, लेकिन अभी मुख्यमंत्री को साथ साथ समन गया, बाकी अधिकारियों को समन जा रहा है और बहुत ज़्यादा कुछ होता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है। और ईडी ऐसा अब दिखने लगी है कि मतलब ये जो दिखता दिख रहा था बीच में कि सब ईडी के पास ही सारा ताकत है, वो ताकत बहुत छीन होता हुआ दिख रहा है। तो कौन शक्ति है जो ईडी की ताकत को भी जो है छीन कर रही है?
अब बिल्कुल देखिए, देश में कई बातें जो है निकल कर अब तक ऐसी सामने आ गई है। आपने देखा होगा कि ईडी लगातार कार्रवाई कर रही है, पता चला कि वो bjp में या किसी खास पार्टी में जैसे ही शामिल हुई, पता चलता है कि ईडी की तरफ से ही बयान आता है कि पूरा कागज़ ही खो गया है। ऐसा भी हुआ छगन भुजबल के मामले में, महाराष्ट्र के मामले में आप देखिए तो कई जगह ऐसा हो गया है।
छगन भुजबल वाला मामला था,
और मुझे लगता है कि यही वजह है कि इंडिया अलायंस के जितने नेता हैं वो इसे पूरी तरह से ये साबित करने में लगे हैं कि ये जो है एक पॉलिटिकल लड़ाई है।
पॉलिटिकल लड़ाई
आप और उसी खास करके जो विपक्ष में है उसके यहाँ ही देश भर में ऐसा हो रहा है। बहुत कम ही ऐसे मामले हैं गिने चुने अपवाद के रूप में जो आ, सत्ता में जो पार्टियां हैं सेंट्रल में उनके आ, उनसे जुड़े हुए नेताओं के घर पे ऐसे छापे पड़ रहे हैं या फिर उनके हैं।
नहीं, अपवाद भी नहीं दिखाई देता है। अगर आप आप अपवाद शब्द का उपयोग कर रहे हैं, आपको अपवाद में भी एक आध नाम याद है तो मुझे तो याद नहीं है, आप लाइव में ही दर्शकों को बता दें।
नहीं, अपवाद में अपवाद में जैसे कि अभी झारखंड में ही आ, एक पूर्व विधायक हैं आ, उनके यहाँ गिरिडीह,
गिरिडीह वाले, ये वो फैक्टर नहीं है।
उनके यहाँ हाँ।
आप देखिए कि आप चूंकि जिक्र आपने कर दिया है महाराष्ट्र का, दर्शकों को यहाँ पे बताना जरूरी है कि प्रधानमंत्री मोदी खुद एक समय में जो है महाराष्ट्र में जो अभी डिप्टी सीएम हैं अजीत पवार, उनका नाम लेते हैं, जिक्र करते हैं और बोलते हैं कि भाई सबसे बड़ा घोटाला हुआ। और महज सात से आठ दिन दस दिन के बाद से जो है वो जाते हैं bjp के साथ मिलकर के सरकार बना लेते हैं। तो ये चीज़ें जो हो रही है वो विपक्ष के लोगों को बल देता है, ताकत देता है कि ये जो पॉलिटिकल लड़ाई है, भ्रष्टाचार को लेकर के लड़ाई नहीं है, और जो विपक्ष जिस तरीके से बोलते रहा है उसको कहीं ना कहीं बल मिलता है।
हम्म।
बिल्कुल सवाल तो उठता ही है ना। ऐसा कौन सा लेटर आया है राजभवन जो दो राज्यपाल दो साल में नहीं पढ़ पाए? तो इसका मतलब आप मौसम वैज्ञानिक की तरह मौसम का इंतजार कर रहे हैं कि अच्छा मौसम आएगा तब खोलेंगे। अच्छा, वो जो भी हो, आज पूजा सिंघल और छवि रंजन के मन में तो एक कहीं ना कहीं रात में सोते होंगे जेल में तो ये ख्याल आता होगा कि साला हम नहीं जाते ईडी के संबंध में क्या हो जाता हमारा।
लेकिन उसको भी हेमंत सोरेन फेल कर दे रहे हैं।
तो इस तरीके की भावना तो मन में अधिकारियों के उठेगी। इसको कौन संभालेगा कि अगर हमको भी आता दस समन हम नहीं जाते तो आज मेरी गिरफ्तारी नहीं होती।
या ये नियम पहले बन जाता पहले ही।
नहीं, ये भावना तो होगी, लेकिन जिस तरीके से पैसा पकड़ाया है तो पूजा सिंघल जैसे लोगों का जेल के सलाखों के अंदर में रहना भी जरूरी है, नहीं तो फिर जो भ्रष्टाचार का जो आलम है वो उस पर नकेल नहीं कसा जाएगा।
ये सवाल होगा।
भावना में आकर के पांडे जी ने जिस एक शब्द का प्रयोग कर दिया उसके लिए माफ़ी भी मांगते हैं हम लोग। लेकिन आप देखिए सनी की इसको तो पॉलिटिकली अगर देखा जाए तो जो चीज़ें होती हुई दिख रही है तो हेमंत सोरेन के जो लोग हैं, जो समर्थक हैं, वो तो और मजबूत होता हुआ दिख रहे हैं। और बाकायदा ग्राउंड पे तो वो लोग अब ये बोलने लगे हैं कि हाँ हमारा जो नेता है वो लड़ रहा है, देश में इकलौता है हेमंत सोरेन जो सबसे ज़्यादा लड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। इस तरीके की दावा अब झारखंड मुक्ति मोर्चा के लोग करने लगे हैं।
देखिए, जब से छः मई 2022 से मुझे याद है कि शायद झारखंड में ईडी की कार्रवाई ताबड़तोड़ शुरू हुई थी, जब पूजा सिंघल और उनके जो सीए हैं उनसे जुड़े हुए तमाम ठिकानों पर छापेमारी हुई, तब से लेकर अब तक जब हम लोग बात कर रहे हैं, आज ग्यारह जनवरी 2024 है, तब तक में आप देखिए कि यही कोशिश हुई कि वर्तमान में जो हेमंत सोरेन के नेतृत्व में सरकार है, इससे भ्रष्टाचार के रूप में इनके चेहरे पर किस तरह से ये लगा देना है, दाग दाग लगाना है। लेकिन इस दौरान जो है परसेप्शन लगातार चेंज होते रहे।
हम्म।
जैसे जैसे समय बीतते जा रहा है, लंबा खींचते जा रहा है, तो जो परसेप्शन बनाने का खेल पीछे से खेलने की कोशिश हो रही है, मुझे लगता है कि उसमें अब लगातार लोग फेल होते जा रहे हैं। अब लोग समझ रहे हैं। अब देखिए कि हाल के दिनों में अभी जो तीन जनवरी को छापेमारी हुई बारह ठिकानों पर, क्या मिला?
हम्म।
ed को बाकायदा प्रेस रिलीज जारी करना पड़ा। जब हम भी अभिषेक प्रसाद पिंटू के घर के बाहर थे, हम लोग लगातार पूछते रहे कि आप बताइए दिन भर छापेमारी किए क्या मिला। ed जब प्रेस रिलीज दूसरे दिन शाम को जारी ed के तरफ से किया गया, उस प्रेस रिलीज में ये तक नहीं बताया गया कि अभिषेक प्रसाद पिंटू के घर से क्या मिला। हो सकता है कि जो जांच एजेंसियां हैं उसकी बाध्यता हो, लेकिन आप बता रहे हैं कि विनोद कुमार के यहाँ से इतना पैसा मिला, साहेबगंज डीसी के यहाँ से इतना मिला, लेकिन आप मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के जो सबसे करीबी हैं, बेहद खास हैं, उनके यहाँ छापेमारी कर रहे हैं, क्या मिल रहा है नहीं पता चल रहा है, सिर्फ लिख रहे हैं कि डॉक्यूमेंट्स मिला और ये मिला। हाँ, वो भी किसी खास व्यक्ति को डैश दे के उसके ब्रैकेट में कोमा करते हुए ये नहीं बता रहे हैं कि इसके यहाँ से ये मिला, इसके यहाँ से ये मिला।
इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट्स वगैरह।
तो मुझे लगता है कि तीन जनवरी की छापेमारी के बाद परसेप्शन और ज़्यादा बदल रहा है कि अब कुछ मिल नहीं रहा है, बल्कि खोजने की कोशिश की जा रही है। आप देखिए कि रोशन सरदार के घर पे छापेमारी की गई। रोशन सरदार को जैसे कि हम आप या कुछ लोग जानते होंगे, लेकिन बहुत लोग नहीं जानते हैं। तो इसका मतलब है कि आप निचले स्तर तक के व्यक्ति तक पहुंच गए, केंद्रीय जांच एजेंसी को वहां तक पहुंचा दिए, फिर भी अगर कुछ नहीं मिल रहा है, आपके प्रेस रिलीज में उसके उनके नाम तक का जिक्र नहीं है, इसका मतलब है कि कुछ नहीं मिला। तो अब तो सवाल खड़े होंगे ना, और ये सवाल हम नहीं, अब तो ये चर्चा मुझे लगता है कि आम हो गई है और सब लोग पूछ रहे हैं कि आप कार्रवाई कर रहे हैं, ठीक है, आप भ्रष्टाचार, जैसे कि आपने कहा कि पूजा सिंघल और कई लोगों के यहाँ से, उनके सीए के यहाँ से जो पैसे बरामद हुए, आ, कई जगह और अलग-अलग एजेंसियों को पैसे मिल रहे हैं, तो ये अच्छी बात है। लेकिन है कि अब उसकी आड़ में अगर कुछ और होने की कोशिश की जा रही है, तो उसी को लेकर मुझे लगता है कि लोगों के मन में एक परसेप्शन बन रहा है अब धीरे धीरे धीरे।
और और हम लोगों ने जो कैप्शन में जो जिक्र किया है लेटर बम का, दर्शकों को यहाँ पे बताना जरूरी है, जिसका जिक्र पांडे जी ने भी किया कि एक लिफाफा जो लेटर ही है वो बंद है राजभवन में पिछले डेढ़ दो साल से। एक लिफाफा स्पीकर के पास भी पड़ा हुआ है, रविंद्रनाथ महतो के पास, बाबूलाल के विधायकी वाला जो मामला है मामला है उसको लेकर के। एक लिफाफा बार बार जो है समन, उसको समझ लीजिए ed भेज रही है अलग अलग लोगों को, और अब दूसरा लफ, जवाबी लिफाफा जो है सरकार भेजने लगी है ed को। तो एक तरीके से ये लेटर का जो बमबाजी हो रहा है चारों तरफ से, लेकिन होता हुआ कुछ नहीं दिखाई दे रहा है। मुख्यमंत्री एकदम जोर शोर से जो है ठोक करके दावा कर रहे हैं कि भाई पाँच साल का कार्यकाल तो पूरा करेंगे ही करेंगे, आगे भी सरकार बनाएंगे। और ना केवल इस सदन के अंदर बोल रहे हैं, बाकायदा वो सभाओं में जाकर के बोल रहे हैं। नौ तारीख को कैबिनेट की बैठक के बाद जो मीडिया से मुखातिब हुए और बोले कि आपको खबरें मिलती रहेगी, उस दिन भी उन्होंने इस बात का जिक्र किया, भले ही शब्द कुछ और थे।
उस समय। देखिए, मैंने बताया ना, लेटर बम का उपयोग इसलिए किया जा रहा है ताकि कानूनी दस्तावेज को और मोटा किया जाए, फाइल को, तर्कों को। लेकिन यहाँ परसेप्शन का खेल है।
आज तीनों का परसेप्शन को अपना बचाना है। ed को भी अपना साख बचाना है, राज्य सरकार को भी साख बचाना है और राजभवन को भी साख बचाना है। लेकिन सरकार कह रही है कि मेरा साख कहाँ बचेगा, जनता की अदालत में, जनता तय करेगी, इसलिए हम जनता को बता रहे हैं। लेकिन ed का साख और राजभवन का साख जनता की अदालत में नहीं बचेगा। इनको साख बचाना होगा कि state rule by law, not by perception. तो ये करके दिखाना होगा।
तो, तो राजभवन का साख बचा हुआ है क्या?
अभी तक तो जो अभी तक तो जो
दो साल से लिफाफा पड़ा हुआ है, मतलब राज्यपाल को फुर्सत नहीं है कि आप लिफाफा खोल दें।
हाँ तो अभी जो आप jmm की बात कर रहे हैं,
आपको याद होगा पांडे जी, छत्तीसगढ़ में रमेश बैस जो उस वक्त के राज्यपाल थे, अभी महाराष्ट्र के राज्यपाल हैं, उन्होंने बाकायदा तो इतना तक बोल दिया था कि दिवाली से पहले एटम बम फूटेगा। तो क्या हो गया, मतलब कौन मना कर रहा है फोड़ने से? मतलब बम है भी कि मतलब खाली लिफाफा है?
नहीं नहीं नहीं, तो यही तो है सवाल कि जो साख पे उठ रहे हैं सवाल, इसका जवाब कौन देगा?
हम्म।
ed के अगर साख पे सवाल उठ रहे हैं, अगर राजभवन के साख पे सवाल उठ रहे हैं, अगर जैसे हेमंत सोरेन कह रहे हैं कि ठीक है हम तो नेता, हम पे आरोप लगता रहता है, ये हमारा पुराना नेताओं का इतिहास रहा है, केंद्रीय एजेंसियों पे भी तो आरोप लग रहा है, उस पर कोई क्यों नहीं उतना मुखर होकर सवाल कर रहा है? तो अब जो बात jmm कह रही है या कोई भी विपक्षी दल कह रहा है जो भाजपा के खिलाफ विपक्ष की भूमिका अदा कर रहा है कि वो राजभवन पे भी आ, सवाल उठा रहा है और केंद्रीय एजेंसी पे, तो इन दोनों को अपने साख बचाने की जरूरत है।
तो LIVE काफ़ी लंबा हो गया है, इससे पहले कि हम लोग समाप्त करें, कुछ दर्शकों का जो कमेंट में जो सवाल है वो ले लेते हैं ताकि उनके जो जहन में जो भी चल चल रहा है उनकी बातचीत भी हो जाए। सूरज कुमार वर्मा हैं, ये लिख रहे हैं कि वो ed को चुनौती देना बहुत बड़ा महंगा पड़ेगा हेमंत सोरेन जी को, पावर का दुरुपयोग गलत कर रहे हैं, जब कोई गलती किया ही नहीं है तो फिर डरते क्यों हैं, जाएं जिगर बड़ा करके। मतलब ये बोल रहे हैं कि भाई जब आपने कोई गलती नहीं किया है तो आपको जाना चाहिए, ये सलाह दे रहे हैं। और सुधीर पांडे हैं, हम लोग
लेकिन वो बोल रहे हैं कि पावर का दुरुपयोग नहीं करना चाहिए, तो यहाँ तो पावर की ही लड़ाई है ना। हेमंत सोरेन तो बोल रहे हैं कि केंद्र सरकार पावर का दुरुपयोग कर रही है और हम लोग जो विपक्ष के नेता हैं उनको सता रही है। तो यहाँ तो ये भी मतलब इसमें भी वाइस वर्षा वाला हो गया।
एक सुधीर पांडे जी हैं, वो बोल रहे हैं कि हम लोगों को भोजपुरी गाना गाने के लिए मना कर रहा है जेबी के सी एस, मतलब कि जयराम महतो का जो संगठन है उनके लोग। इस पे हम लोग बाद में बातचीत कभी करेंगे, हालांकि इस तरीके की विवाद नहीं होना चाहिए, विवाद के पक्ष में हम लोग तो बिल्कुल नहीं हैं। राजू ठाकुर बोल रहे हैं कि महान व्यक्ति हैं जो बार बार बुलाने के बाद भी मतलब कि नहीं जा रहे हैं।
पंकज सिंह बोल रहे हैं कि चार साल से सुन रहे हैं कि सरकार गिर रही है। सतीश मिश्रा बोल रहे हैं कि ईडी केवल ढोंढ़ सांप की तरह हो गया है, नाम तो है सांप का लेकिन जहर नहीं है।
वही बात,
केजरीवाल से लेकर हेमंत तक और पिंटू तक किसी का कुछ नहीं बिगड़ेगा। पिंटू के बाद कुछ और लिखे हैं लेकिन वो उपयुक्त नहीं है, आपको भी नहीं लिखना चाहिए मिश्रा जी। तो ये जो बोल रहे हैं पांडे जी कि ढोंढ़ सांप, ढोंढ़ सांप, दर्शकों को आप बताइए ढोंढ़ सांप का क्या मतलब?
हाँ वही बात आ रही है सर। ढोड़ सांप एक ऐसा सांप होता है कि जिसके काटने से विष नहीं चढ़ता, मतलब कोई हानि नहीं पहुंचा सकता। तो वही बात कहा जा रहा है और ये राज्य सरकार मान भी रही है। अगर मुख्यमंत्री को जरा सा भी लगता कि ईडी कोई उनको हानि या क्षति पहुंचाती तो ईडी के अदालत में वो अब तक कैविएट दायर कर चुके होते, लेकिन उन्होंने कैविएट दायर नहीं किया।
हम्म।
इसका मतलब वो मानते हैं कि ईडी कोई भी वैसा प्रोसेस नहीं करने जा रही है, कोई भी ऐसा एक्शन नहीं लेने जा रही है जिससे हमको कोई पीड़ा पहुंचेगी।
अच्छा, इनको जो है, अ, इनका जो सवाल था सतीश मिश्रा जी का, कमेंट में ही एक भाई ने जवाब दिया है, अ, सूरज कुमार वर्मा, वो उनको लिख रहे हैं कि सही समय का इंतज़ार कीजिए, जिस दिन सांप डसेगा तो जहर का इलाज संभव नहीं है। पब्लिक अपने अपने हिस्से से जो है अपना बात रखती है, पब-, जो समझ में इन्हें आती है, और रखनी भी चाहिए बातचीत, ज़रूरी भी है।
परसेप्शन लगा
एक चंदन राउत हैं, वो बोल रहे हैं कि ईडी ऑफिस तो जाएं सीएम साहेब, उनका सारा तैयारी जो है ईडी के ऑफिसर तैयार कर रहे हैं।
नहीं तो यही तो सवाल है हेमंत जी का कि क्यों जाए।
ओम प्रकाश पांडे पूछ रहे हैं कि सात समन देने के बाद भी ईडी के पास क्यों नहीं जा रहे हैं सीएम, और ईडी साइलेंट क्यों हो गई है, चुप क्यों है समन के बाद?
बिल्कुल, अब ईडी साइलेंट है या ईडी भी आगे की रणनीति बना रही है, अभी तो ये थोड़ा सा वक्त का मुझे लगता है कि इंतज़ार करना पड़ेगा। जिस तरह से मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को आपको याद होगा कि जो सातवां सम्मन भेजा गया था उसमें यही कहा गया था कि ये आखिरी सम्मन है और आप ही समय और डेट सब कुछ बता दीजिए।
हम्म। हम्म।
तो इसका मतलब है कि ईडी आगे अगर ये नहीं करते हैं तो हमको आगे क्या करना है वो तो सोच ली है।
हम्म।
और उसके बाद ही फिर कुछ दिन बाद ये छापेमारी हुई है। तो अब छापेमारी जिनके जिनके यहाँ हुई उनमें से जिन लोगों को समन किया गया है उनके समन का डेट जब गुजर जाएगा उसके बाद क्या होता है, मुझे लगता है कि इस एक्शन पर सबकी नज़र और सबका ध्यान है।
हम्म।
और अब देखिए आगे क्या होता है।
ब्रजेंद्र महतो लिख रहे हैं कि सर बताएँ कि राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम 22 जनवरी को ही क्यों रखा गया है? ये तो अब जो राम मंदिर ट्रस्ट के लोग हैं वो लोग बताएँगे। और यह कार्यक्रम रामनवमी के दिन अच्छा नहीं होता क्या? bjp लोगों को बेवकूफ़ बना रही है, ये ब्रजेंद्र महतो लिख रहे हैं। इसी तरीके की कई सारे लोग जो हैं वो अपना बातचीत रख रहे हैं। और एक रुपेश दुबे हैं, वो बोल रहे हैं कि आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, गिरफ्तार ही होंगे हेमंत सोरेन। स्क्रीनशॉट रखने के लिए बोल रहे हैं, इनका पकड़ होगा अपना ईडी के पास।
इनका कहीं नहीं नहीं, इनका आकलन होगा या दो तीन जो लोगों से बात किए होंगे उसके बाद इस निष्कर्ष पे पहुँचे हैं कि ईडी शायद गिरफ्तार ही करेगी, इसलिए ये पूरे दावे यकीन के साथ कह रहे हैं।
एक जो सवाल है प्रशांत कुमार का, इस पे हम लोग चर्चा करते हैं, इसके बाद जो है LIVE समाप्त कर देंगे। प्रशांत कुमार पूछ रहे हैं कि क्या bjp ed के बहाने बार्गेन करने में लगी है? प्रशांत कुमार के सवाल में दम भी है, क्योंकि विपक्ष इस पे इसको लेकर के बोलते भी रहता है और कई सारे दूसरे स्टेट में जो है इस तरीके की चीज़ देखने को मिली है। तो पांडे जी, आप जल्दी से बता दीजिए कि क्या ईडी को आगे रख करके bjp बार्गेन करने में लगी है? ये प्रशांत कुमार जो दर्शक हैं फॉलोअप के, वो पूछ रहे हैं।
bjp का इतिहास तो यही बताता है, ये भविष्य पूछ रहे हैं तो इनकार भी नहीं किया जा सकता। महाराष्ट्र का उदाहरण ही है, उनका इतिहास हो गया। और भविष्य अगर झारखंड को मानते हैं तो इनकार भी नहीं किया जा सकता कि अगर एक जगह ऐसा हुआ है तो दूसरे जगह ऐसा नहीं हो सकता, हो सकता है।
चलिए, आप सभी का शुक्रिया, आप LIVE में जुड़े रहे। LIVE में जुड़ने के बाद अगर आप लोग शेयर कर दें इस LIVE को तो डबल शुक्रिया हम लोग बोलेंगे। तो आगे से जब भी आप लोग जुड़ें तो फॉलोअप के खबरों को जो है शेयर करना ना भूलें। शुक्रिया।